क्या आपने ध्यान दिया है कि हमारे समाज में कुछ पारिवारिक संबंध धीरे-धीरे अद्रिश्व हो रहे हैं। पहले हर बच्चे के माता-पिता क्या लावा चाचा, ताउ, बुवा, मामा, मौसी जैसे धेरों रिष्टेदार हुआ करते थे। लेकिन अब ये सभी मानो विलुप्त प्रजाती होते जा रहे हैं। चाचा, बुवा, मामा और मौसी होंगे। यदि दो पुत्र हैं लेकिन पुत्री एक ही है तो उनकी जो संताने होंगी उनकी कोई मौसी नहीं होंगी। मा के बाद बच्चों की कोई सबसे सगी महिला होती हैं तो वो मौसी ही होती हैं। यदि किसी के एक पुत्र और दो पुत्री हैं तो चाचा और ताव के रिष्टे नहीं होंगे। यदि एक बेटी और एक बेटा है तो उनकी संतानों का ना तो कोई चाचा होगा, न ताव, न मौसी। यदि एक बेटा या एक बेटी होती है तो वो पूरी तरह से अकेला होगा माता-पिता के बाद उसका कोई रक्त संबंधी नहीं होगा सिंगल चाइल फैमली को उनका निर्णय, तीसरी पीड़ी यानि जिनके वो दादा-दादी होंगे बुरी तरह प्रभावित करेगा इसलिए दमपत्ती को सिंगल चाइल के निर्णय पर गमभीरता से विचार करना चाहिए ये न केवल हमारे बच्चों को एकाकी जीवन जीने को विवश्च करेगा बलकि हमारी हिंदू परिवार व्रवस्था को भी नश्ट कर देगा पश्चमी देशों में सिंगल चाइल पॉलिसी भारत से पहले आरंब हो गई थी वहाँ पर इसके भायावः परणाम सामने आने लगे हैं ब्रेटिश होए द्वान टेविट सेलबॉन ने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है इसमें बताया गया है कि परश्चमी समाज पर इसलाम का अधिकार होता जा रहा है और इसका सबसे बड़ा कारण एक शक्तिशाली परिवार व्यवस्था का अभाव है यूरोपी ये देशों में परिवार नाम की संस्था लगभग समाप्त हो चुकी है लोग विवाह करना पसंद नहीं करते समलेंगिक्ता, अवैद संबंध, लिविन रिलेशन जैसी कुरीतियां सामान निबात है उन समाजों में ऐसे बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है जिन्हें नहीं पता होता कि उनके पिता कौन है बुढ़े माता पिता को घर में रखने को कोई तैयार नहीं ओल्ड एज होम में उनका बुढ़ापा बीचता है यूरुपीय देशों में आज राजनीतिक दल परिवार को बचाने का वादा अपने चुनावी घोषना पत्र में करने लगे हैं आस्ट्रिलिया में तो फैमली फर्स्ट नाम से एक राजनीतिक दल भी बन गया है परश्च्रमी देशों के समाज शास्यों की सबसे बड़ी चिंता ये है कि परिवार व्यवस्था को कैसे बचाया जाए इस सब के लिए उनके पास यही सुझाव है कि एक से अधिक बच्चे पैदा हो अब यही चुनावती भारती समाज के सामने भी खड़ी होने जा रही है क्या हम समय रहते सतर खो पाएंगे या हमारे साथ भी वही होगा जो परश्च्रमी देशों के साथ हो रहा है क्योत्क अधिकान थाइब के संवा है कर्णार सुझास